देखिए, इरफान हबीब, मैं समझता हूँ एक पढ़े लिखे आतंकवाद का चेहरा दिखाई दे रहे हैं। इरफान हबीब जैसे व्यक्ति जो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में जिनकी वजह से बुरहान वानी या सिमी जैसे संगठन पनप रहे, ऐसी मानसिकता के व्यक्ति आज खुलकर के सामने इसलिए आ रहे हैं क्योंकि उन्हें लग रहा है कि आज उनके विचार को मानने वाले लोगों की संख्या कम हो रही है। आज देश जाग रहा है, आज देश का मुस्लिम युवा जाग रहा है। इस देश ने जहां ज़ाकिर हुसैन, इस देश ने जहां एपीजे अब्दुल कलाम जैसे पढ़े लिखे मुसलमानों को राष्ट्रपति बनाया, संविधान के बड़े पदों पर बिठाया, वहां इरफान हबीब जैसे लोग आज गोडसे की बात करने के लिए कहते हैं। मैं समझता हूं कोई गोडसे जैसा राष्ट्रभक्त ना हुआ और ना होगा, लेकिन संवैधानिक पद पर बैठा हुआ व्यक्ति शायद गोडसे का नाम लेने में हिचके, लेकिन अगर उन्होंने अबुल कलाम आजाद के बारे में बात की है तो कोई बुरी बात नहीं कर रहे थे। वो वास्तव में उन कट्टरपंथी लोगों की विचारधारा को बताना चाह रहे थे जिनकी विचारधारा की वजह से देश का विभाजन हुआ। तो मैं समझता हूं इरफान हबीब को सहिष्णुता का परिचय देना चाहिए था। इरफान हबीब ने अपने एक आतंकवादी सोच और विचार का परिचय दिया, इसकी उनको सजा मिलनी चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को फांसी की सजा होनी चाहिए। ऐसी मांग अखिल भारत हिन्दू महासभा करती है, क्योंकि जब तक ऐसे व्यक्तियों को फांसी पर नहीं लटकाया जाएगा तब तक ना ऐसे व्यक्तियों का विचार मरेगा, ना ऐसे व्यक्तियों की सोच मरेगी। इन लोगों को सजा होनी चाहिए।
क्या नाम है आपका?
अशोक पांडे, अखिल भारत हिन्दू महासभा, राष्ट्रीय प्रवक्ता।